नमस्कार, मैं प्रिया। आज है सत्रह जून। चले जानते हैं बिहार की पच्चीस बड़ी खबरों को। बिहार में कोविड उन्नीस प्रभावितों की संख्या में हुई बढ़ोतरी। बिहार में कोविड उन्नीस प्रभावितों का आंकड़ा लगातार बढ़ता जा रहा है। बिहार स्वास्थ्य विभाग के द्वारा बीते दिन जारी किए गए दूसरे अपडेट तक एक सौ अड़तालीस नए मरीजों की पुष्टि की गई है, जिसके बाद बिहार में प्रभावितों की कुल संख्या छह हजार आठ सौ दस हो गई है। पाए गए मामलों में प्रभावित जिलों की बात करें तो Araria में तीन, Arwal में सात, Aurangabad में दो, Banka में एक, Begusarai में चौदह, Bhagalpur में नौ, Bhojpur में पाँच, Darbhanga में चार, Gaya में चार, Gopalganj में छह, Jamui में दो, Jehanabad में दो, Kaimur में एक, Katihar में पाँच, Khagadia में तीन, Kishanganj में तीन, Lakhisarai में एक, Madhubani में तेरह, Munger में छह, Muzaffarpur में दो, Nalanda में तीन, Nawada में पाँच, पश्चिम चंपारण में नौ, Patna में छह, पूर्वी चंपारण में चार, Purnia में तीन, Rohtas में दो, Saharsa में एक, Samastipur में आठ, Shivhar में एक, Siwan में सात, Supaul में पाँच, वैशाली में एक मामले सामने आए हैं। बिहार में कोविड उन्नीस से ठीक होने वालों की संख्या पहुंची चार हज़ार पाँच सौ इकहत्तर के करीब। बिहार में कोविड उन्नीस से ठीक होने वालों की संख्या लगातार बढ़ती जा रही है। हालांकि दूसरी तरफ बढ़ते मामलों ने भी स्वास्थ्य विभाग की परेशानी बढ़ा रखी है। स्वास्थ्य विभाग की तरफ से बीते दिन शाम चार बजे तक जारी किए गए अपडेट के अनुसार अब तक कुल मिलाकर बिहार में एक लाख तीस हजार सात सौ तिरासी सैंपल की जाँच की जा चुकी है, जिसमें से कुल मिलाकर चार हजार पाँच सौ इकहत्तर मरीजों के ठीक होने की बात कही गई है। वहीं सैंपल की जाँच के बाद छह हजार सात सौ से ज्यादा मामले पॉजिटिव पाए गए हैं। कोविड उन्नीस की वजह से अब तक कुल उनचालीस लोगों की जान भी जा चुकी है। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने कम की दस जिलों की दूरी। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने बीते दिन बिहार के दस जिलों की दूरी को बहुत हद तक कम कर दिया है, जिसके लिए मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने सत्तर घाट महासेतु का उद्घाटन बीते दिन कर दिया है। आपको बता दें, मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने बीते दिन घाट का उद्घाटन वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से किया था। इस पुल के बन जाने से सारण, तिरहुत प्रमंडलों के कई जिलों के बीच की दूरी घट जाएगी, जिससे आसपास के इलाके में रहने वाले लाखों बिहारवासियों को फायदा मिलेगा। परिवहन विभाग की योजनाओं की अब हर हफ्ते होगी समीक्षा। लंबे समय से जिन वाहनों के रजिस्ट्रेशन और अन्य योजनाओं को का, काम लंबित था, उसमें अब तेजी लाने की कोशिश की जा रही है, जिसके तहत परिवहन विभाग द्वारा वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से हर जिले को साप्ताहिक समीक्षा किए जाने का फैसला सुनाया गया है। खबरों के अनुसार हर दिन एक घंटे निर्धारित जिलों की योजनाओं की समीक्षा की जाएगी। समीक्षा के लिए तारीख और जिला रोस्टर तैयार किया गया है, जिसकी अध्यक्षता परिवहन सचिव करेंगे, जबकि जिला परिवहन पदाधिकारी के साथ मोटरयान निरीक्षक एवं प्रवर्तन आदि भी शामिल रहेंगे। नेपाल विवाद के बीच बिहार में बना एक और खास ब्रिज। इन दिनों भारत और नेपाल के बीच लगातार विवाद का माहौल जारी है। वहीं इसी बीच बिहार के Supaul जिले के कोसी नदी पर दो किलोमीटर लंबी रेलवे मेगा ब्रिज बनाई गई है, जिसकी नींव पूर्व प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी ने रखी थी। वहीं जिसका काम साल दो हज़ार तीन में ही शुरू हो गया था। वहीं अगस्त महीने तक पूरा होने का अनुमान लगाया जा रहा है। अब सब कुछ सही रहा तो सोलह अगस्त को अटल बिहारी वाजपेयी के पुण्यतिथि पर ब्रिज का उद्घाटन किया जाएगा। यह ब्रिज बिहार के मिथिलांचल और कोसी ब्रिज को तो जोड़ेगा ही, साथ ही भारत को पूर्वोत्तर से जोड़ने का सबसे छोटा रास्ता भी साबित होगा।
बिहार तकनीकी सेवा आयोग में तीन सौ तीन खाद्य सुरक्षा अधिकारी और फिजियोथेरेपिस्ट पद के लिए आवेदन की तारीख बढ़ी। बिहार तकनीकी सेवा आयोग ने तीन सौ तीन खाद्य सुरक्षा अधिकारी और फिजियोथेरेपिस्ट पद के लिए आवेदन की तारीख बढ़ा दी है। बी टी एस सी ने इस भर्ती से जुड़ा लेटेस्ट आधिकारिक नोटिस भी जारी कर दिया है, जो कि अब सभी अभ्यर्थी परीक्षा dot N I C dot I N पर जाकर देख सकते हैं। आपको बता दें, पहले आवेदन भरने की तारीख पंद्रह जून थी, जो कि बढ़ा करके अब तीस जून कर दी गई है, जिसके परिणाम स्वरूप परीक्षार्थी ने आवेदन भर दिया है और वह अपने आवेदन से जुड़ी किसी भी परेशानी का समाधान करवा सकते हैं और जिन लोगों ने आवेदन नहीं भरा है वो जल्द से जल्द आवेदन कर सकते हैं। ज्योति ने पुरस्कार के पैसे से कराई अपनी बुआ की शादी। गुरुग्राम से अपने पिता को साइकिल से वापस Darbhanga लाने वाली ज्योति का एक और बार नाम सुर्खियों में सुनने को मिल रहा है। खबरों की माने तो ज्योति ने पुरस्कार से मिले पैसे के इस्तेमाल से अपनी बुआ की शादी करवा दी है। ज्योति ने बुआ की शादी Samastipur जिले के खानपुर थाना क्षेत्र के नाथद्वार गांव के शिव पासवान के पुत्र अरविंद पासवान के साथ करवाई है। ज्योति के इस फैसले के बाद एक बार फिर से उनकी चर्चा हर ओर सुनने में मिल रही है। इतना ही नहीं, लोग ज्योति की खूब वाहवाही भी कर रहे हैं। विधानसभा चुनाव की तैयारियों के बीच जावेद इकबाल अंसारी ने राजद से मिलाया हाथ। जदयू में रह चुके जावेद इकबाल अंसारी ने बीते दिन विधानसभा चुनाव की तैयारियों के बीच राजद का हाथ थाम लिया है, जिसके तहत उन्होंने तेजस्वी यादव की मौजूदगी में पार्टी की सदस्यता ली है और जदयू के पूर्व नेता ने राजद का हाथ थामने पर कहा है कि जदयू को छोड़ दिया है, मैंने आठ जून को ही पार्टी नेतृत्व को अपना इस्तीफा सौंप दिया था। खबरों की माने तो जावेद अंसारी का पिछले महीने ही कार्यकाल पूरा हो गया है। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की अध्यक्षता में बिहार कैबिनेट की पहली बैठक हुई समाप्त। बीते दिन बिहार में कैबिनेट की बैठक बुलाई गई थी, जो कि मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की अध्यक्षता में आयोजित की गई थी। इस दौरान कुल मिलाकर नौ एजेंडों पर मुहर लगाई गई है। खबरों की माने तो कैबिनेट बैठक में चिकित्सा पदाधिकारी को छब्बीस जुलाई से लगातार अनुपस्थित रहने के लिए काम से निकाल दिया गया है। Nalanda खुला विश्वविद्यालय Patna में प्राध्यापक के आठ पद और सह प्राध्यापक के अट्ठाईस पद समेत अन्य पदों के लिए सृजन की स्वीकृति प्रदान कर दी गई है। भवन निर्माण विभाग के अंतर्गत कार्यरत पचास वर्ष से अधिक आयु वाले और खराब काम करने वाले अभियंता को सेवानिवृत्ति प्रदान कर दी गई है। राजकीय तिब्बी कॉलेज एवं अस्पताल Patna में स्नातक में सौ सीट एवं पांच विषयों में स्नातक कोर पाठ्यक्रम प्रारंभ करने के लिए तीस पदों के सृजन की स्वीकृति भी दे दी गई है। सरकारी स्कूल के नाम से हटाया जाएगा हरिजन शब्द को। बिहार में सरकारी विद्यालयों के नाम से हरिजन शब्द हटाया जाएगा। बिहार शिक्षा विभाग ने इसके लिए आदेश जारी कर दिया है। शिक्षा विभाग का कहना है कि सूबे के सभी जिला शिक्षा पदाधिकारियों को पत्र सौंप दिया गया है। सौंपे गए पत्र में यह साफ कहा गया है कि जिन भी विद्यालयों के नाम में हरिजन शब्द जुड़ा है, उनके नाम से हरिजन शब्द हटाकर अनुसूचित जाति स्थायी रूप से प्रतिस्थापित कर दिया जाए, जिसकी जानकारी पंद्रह दिनों में विभाग को भी उपलब्ध कराई जाए। तेजस्वी यादव ने जदयू पार्टी के अंदर अनबन होने का किया दावा। नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव ने बीते दिन जदयू पार्टी को लेकर अपना बयान जारी किया है, जिसके तहत उन्होंने साफ तौर पर कहा है कि चुनाव से पहले फूट का माहौल देखने को मिलने वाला है, क्योंकि तेजस्वी यादव का कहना है कि जदयू के कई नेता सरकार की नीतियों से खफा है, क्योंकि मुख्यमंत्री नीतीश कुमार पार्टी के अंदर बस अपनी चलाना जानते हैं और यही कारण है कि नेता अपने आप को महफूज नहीं समझ रहे हैं।
सुशांत की याद में फ्रांस की स्पेस यूनिवर्सिटी ने लिखा नोट। सुशांत सिंह राजपूत के दुनिया को अलविदा कहने के बाद पूरा भारत आज एक बार फिर से सोचने पर मजबूर हो गया है कि आखिर क्या वजह रही थी कि सुशांत सिंह राजपूत जैसे कलाकार ने अपनी जान ले ली, जिसके बाद अब सुशांत सिंह राजपूत की याद में इंटरनेशनल स्पेस यूनिवर्सिटी ने भी दुख जताया है। साथ ही एक पत्र भी जारी किया है जिसमें लिखा है कि चर्चित भारतीय अभिनेता सुशांत सिंह राजपूत के दुनिया को अलविदा कहने की खबर सुनकर हमें बहुत दुख हुआ है। सुशांत आस्तिक और science, technology, engineering, mathematics, education के सपोर्टर थे। हमारी संवेदना सुशांत सिंह राजपूत और उनके परिवार के साथ है। उनकी यादें भारत और दुनिया भर में मौजूद उनके फैंस के दिलों में रहेगी। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने अब हर जिले में जाकर प्रोग्राम करने का किया फैसला। कोविड उन्नीस के इस माहौल के बीच मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने बीते दिन अपनी योजनाओं को लेकर अहम बयान जारी किया है, जिसके तहत उन्होंने कहा कि आगे जो भी किसी जिले में कार्यक्रम होगा तो खुद उस जिले में जाकर कार्यक्रम में शामिल होंगे, जिसके लिए मुख्यमंत्री ने अपने मुख्य सचिव को आदेश जारी कर दिया है। इसके साथ ही विधानसभा चुनाव को ध्यान में रखते हुए उन्होंने सभी अधिकारियों से पिछले पंद्रह सालों में उनके कार्यकाल में हुए कामों की जानकारी को सार्वजनिक करने का निर्देश भी दे दिया है। वहीं उन्होंने एक बार फिर से दोहराते हुए यह साफ कहा है कि अगर इस बार भी उनकी सरकार आई तो हर खेत में पानी पहुंचाया जाएगा। बिहार में चार इंस्पेक्टरों का किया गया तबादला, जिसकी जानकारी बिहार पुलिस मुख्यालय की तरफ से जारी की गई है, जिसमें यह साफ तौर पर बताया गया है कि चार इंस्पेक्टरों के लिए नया ट्रांसफर ऑर्डर जारी कर दिया गया है। जारी किए गए जानकारी के अनुसार पुलिस निरीक्षक संजीव शेखर झा, पुलिस निरीक्षक अरविंद कुमार गौतम, पुलिस निरीक्षक राजीव कुमार झा और पुलिस निरीक्षक संजय कुमार पांडे का तबादला किया गया है। इन चारों पुलिस इंस्पेक्टर के तबादले के लिए विभाग ने कहा है कि मेडिकल और अन्य आधार पर तबादले का फैसला लिया गया है। पुलिस मुख्यालय की तरफ से जारी किए गए नए पत्र में इकतालीस अन्य इंस्पेक्टर भी शामिल है। Patna से दिल्ली के लिए इंडिगो की नई फ्लाइट का परिचालन हुआ शुरू। Patna से नई दिल्ली के लिए बीते कल से एक बार फिर से इंडिगो की नई फ्लाइट का परिचालन शुरू कर दिया गया है, जो कि सप्ताह में मंगलवार, गुरुवार और शनिवार को परिचालित करवाई जाएगी। इंडिगो की नई flight six E six four nine four सुबह साढ़े पाँच बजे आई और साढ़े छह बजे रवाना हो गई। मंगलवार से Patna से दिल्ली के लिए सप्ताह में तीन दिन यही पहली फ्लाइट होगी। Patna एयरपोर्ट पर यही फ्लाइट सबसे पहले आएगी। दानापुर रेल मंडल की तरफ से मुख्यमंत्री राहत कोष में इक्यावन लाख रुपए का दिया गया अंशदान। दानापुर रेल मंडल की तरफ से डी आर एम दानापुर मंडल श्री सुनील कुमार, वरीय मंडल वाणिज्य प्रबंधक दानापुर मंडल वरीय वित्त प्रबंधक श्री मधुसूदन दानापुर मंडल ने इक्यावन लाख रुपए का चेक मुख्यमंत्री राहत कोष में नीतीश कुमार को सौंपा है। आपको बता दें, डी आर एम दानापुर मंडल की तरफ से दानापुर रेल मंडल ने सभी पदाधिकारी एवं कर्मचारियों की तरफ से मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के प्रति आस्था व्यक्त करने के लिए यह एक प्रमाण सौंपा है। बिहार में वाहनों की बढ़ी बिक्री, जिसकी जानकारी उप मुख्यमंत्री सुशील कुमार मोदी ने दी है और बताया है कि बिहार में वाहनों की बिक्री में सात सौ फीसदी का इजाफा देखा गया है। उप मुख्यमंत्री सुशील कुमार मोदी द्वारा दिए गए बयान के अनुसार अच्छी सड़क बनने के कारण बिहार में दो हज़ार आठ नौ की दो लाख बीस हजार की तुलना में दो हज़ार उन्नीस में तेरह दशमलव छह शून्य लाख वाहनों के निबंधन हुए हैं। इसके साथ ही उन्होंने यह भी बताया कि जहां बिहार में सड़कों और पुल पुलियों के निर्माण पर उन्नीस सौ नब्बे से दो हज़ार पाँच तक छह हजार इकहत्तर दशमलव पाँच सात करोड़ रुपए खर्च किए गए हैं, वहीं दो हज़ार पाँच से लेकर अब तक एक लाख चालीस हजार करोड़ रुपए खर्च किए जा चुके हैं।
कोविड नाइन्टीन के माहौल के बीच आज से खुल जाएंगे डॉल्फिन पार्क। कोविड नाइन्टीन के बढ़ते प्रभाव के बीच आज से डॉल्फिन पार्क आम नागरिकों के लिए खोल दिया जाएगा, जिसकी जानकारी डी एफ ओ ने देते हुए बताया है कि सभी लोगों की सुरक्षा को ध्यान में रखते हुए आज से सुबह नौ बजे से शाम पांच बजे तक डॉल्फिन पार्क को खुला रखा जाएगा। सोझी घाट के पास बड़ी संख्या में डॉल्फिन गंगा में पाए जाते हैं। डॉल्फिन को देखने के लिए पर्यावरण, वन और जलवायु परिवर्तन विभाग की तरफ से भी राष्ट्रीय जलजीव दर्शनीय स्थल यानी डॉल्फिन पार्क का निर्माण करवाया गया है। पहले तीन सौ रुपये में एंट्री होती थी, वहीं अब पचास रुपये में एंट्री होगी और मास्क लगाना अनिवार्य कर दिया गया है। सुशांत सिंह राजपूत को सैंड आर्टिस्ट अशोक ने दी श्रद्धांजलि। सुशांत सिंह राजपूत को पूरे भारत से अलग अलग तरीके से श्रद्धांजलि दी जा रही है। इसी कड़ी में बीते दिन छपरा जिले के रहने वाले जाने माने सैंड आर्टिस्ट अशोक ने सुशांत सिंह राजपूत को श्रद्धांजलि दी है और पूछा है कि यह कौन सा किरदार था भाई जो हमें रुला गया। सरयू के घाट पर अशोक ने सुशांत सिंह का मुस्कुराता हुआ सैंड आर्ट बनाया और उन्हें श्रद्धांजलि दी है। इसके साथ ही उन्होंने मीडिया से बातचीत के दौरान कहा कि सुशांत सिंह ने इस कदम को क्यों उठाया यह बहस का विषय है, लेकिन ऐसे सेलिब्रिटी को इस तरह से जाना कहीं ना कहीं उनके सैकड़ों प्रशंसकों को व्यथित कर जाता है। हम सभी उनसे बड़े पर्दे पर मुस्कुराते हुए देखना चाहते थे। यह फिल्म अभिनेता ही है जो हमें मुश्किल के समय में मजबूती के साथ खड़े होने की ताकत देते हैं। अवधेश नारायण सिंह बने बिहार विधान परिषद के प्रभारी सभापति। B J P M L C Awadhesh Narayan Singh को बिहार विधान परिषद की कमान सौंप दी गई है, जिसके परिणाम स्वरूप अवधेश नारायण सिंह को बिहार विधान परिषद के प्रभारी सभापति बना दिया गया है, जिस पर मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने खुद भी सहमति दे दी है। आपकी जानकारी के लिए आपको बता दें, इससे पहले भी अवधेश नारायण सिंह विधान परिषद के सभापति रह चुके हैं। हालांकि उनके कार्यकाल के खत्म होने के बाद हारून राशिद को प्रभारी सभापति का पद सौंपा गया था, मगर पिछले महीने उनके कार्यकाल खत्म होने के बाद दोबारा से अवधेश नारायण सिंह का यह दारोमदार मिल गया है। तेजस्वी यादव के गांव-गांव ढोल बजाओ मुहिम पर सियासत हुई तेज। तेजस्वी यादव के गांव-गांव ढोल बजाओ मुहिम पर सियासत तेज हो गई है। बिहार जदयू के प्रवक्ता निखिल आनंद ने तेजस्वी यादव की इस मुहिम पर टिप्पणी करते हुए कहा है कि जीतन राम मांझी के स्टैंड बदलते रहने से उनको राजनीतिक रूप से धक्का पहुंचा है। जीतन राम मांझी महागठबंधन के सबसे बड़े कद वाले नेता रह चुके हैं, लिहाजा उनको महागठबंधन का नेता होना चाहिए। जनता जब तेजस्वी यादव को नकार देगी तो थाली ढोल के साथ साथ छाती भी पीटते वो नजर आएंगे। बयानबाजी के बीच लालू यादव भाईचारे का पूरा रख रहे हैं ख्याल। इस साल बिहार में विधानसभा चुनाव होने हैं, वहीं इसी तैयारियों का सिलसिला भी जोर शोर से जारी है। इसी बीच बयानबाजी भी खूब हो रही है। लालू प्रसाद यादव जब भी मुख्यमंत्री नीतीश कुमार पर तंज कसते हैं, अपना भाईचारा रवैया नहीं भूलते हैं। उनके द्वारा किए गए ट्वीट में साफ साफ लालू नीतीश के लिए जारी मोहब्बत देखने को मिलती है। जब भी लालू प्रसाद यादव की ट्वीट को गौर से देखें तो यह साफ तौर पर देखने को मिलता है कि लालू यादव मुख्यमंत्री नीतीश कुमार को छोटा भाई समझकर ही तंज कसते हैं। आरोग्य सेतु के बाद आरोग्य पथ पोर्टल किया गया लॉन्च। जहां एक तरफ आरोग्य सेतु ऐप ने बीते कुछ महीनों में ही अपनी लोकप्रियता काफी ज्यादा बढ़ा ली है, वहीं अब दूसरी तरफ सरकार ने आरोग्य पथ नामक एक नए पोर्टल को लॉन्च किया है। खबरों की माने तो इस पोर्टल पर लोगों को हेल्थ केयर प्रोडक्ट्स की सप्लाई की जानकारी रियल टाइम में मिलेगी। इस पोर्टल के माध्यम से कोई भी इसके वेबसाइट पर जाकर आसानी से एक्सेस कर सकता है। इसके लिए आप सभी को बस आरोग्य पथ डॉट I N पर जाकर लॉगिन करना होगा। खबरों की माने तो आरोग्य पथ को Council of Scientific and Industrial Research ने लॉन्च किया था। इस, इस पोर्टल से मेडिकल स्टोर तक ग्राहकों को पहुंचाने में मदद मिलेगी। सुशांत को परेशान कर रही थी बॉलीवुड की कई हस्तियां। रविवार को जैसे ही सुशांत सिंह राजपूत की जाने की खबर सामने आई, वैसे ही पूरे बॉलीवुड इंडस्ट्री समेत पूरे भारत में दुख का माहौल उत्पन्न हो गया, जिसके बाद कोने कोने से सुशांत सिंह राजपूत की हो रही परेशानियों का खुलासा हो रहा है। फिल्म में हस्तियों के बयान की जांच पड़ताल करने के बाद यह पता चलता है कि बॉलीवुड की किसी नामचीन और दिग्गज हस्तियों ने सुशांत को परेशान कर दिया था। इसकी वजह से सुशांत ने यह कदम उठाया है। इंडस्ट्री के लोगों का कहना है कि इस पूरी इंडस्ट्री में एक बड़ा धर्रा है, जिसके एक इशारे पर बड़े से बड़े कलाकार की हैसियत घटने में देर नहीं लगती। कंगना रनावत ने भी अपने बयान में इसी ओर इशारा किया था। प्रवासी मजदूरों के बेटे और बेटियों को पढ़ाने की जिम्मेदारी अब सरकार की। बिहार सरकार जहां एक तरफ प्रवासी मजदूरों को नौकरी मुहैया करवाने की होड़ में जुटी हुई है, वहीं दूसरी तरफ सरकार लगातार कोशिश करके प्रवासी मजदूरों के बेटे बेटियों को भी शिक्षा दिलवाने की योजना बना रही है, जिसके तहत शिक्षा विभाग के एक अधिकारी ने बताया कि विभाग ऐसे छात्रों की पहचान कर उनके अभिभावकों से मिलकर उनका दाखिला सरकारी स्कूल में करवाने के लिए नामांकन की प्रक्रिया को जल्द से जल्द शुरू करवाएगा, जिसके लिए शिक्षा विभाग ने सभी शिक्षा अधिकारियों को जल्द से जल्द जारी किए गए फैसले का पालन करने का आदेश दे दिया है। कल हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब आप में से बहुत सारे यूजर ने हमें कमेंट करके दिया था, उसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आप में से जिन यूजर का कमेंट हमें अच्छा लगा है उनके नाम है पूजा कुमारी, ऑफिशियल नितेश कुशवाहा, अमरजीत कुमार, सौरभ शर्मा, राजू कुमार, आदित्य राज, राजकुमार, ऋषभ कुमार, मनीष कुमार, राकेश कुमार, विकास कुमार, धीरज कुमार, संजीव प्रिंसिपल, कल्पना प्रियदर्शनी, दिनेश कुमार, नीरज कुमार, सोनू पासवान, शहाबुद्दीन अंसारी, अनिल कुमार। इसके अलावा हमारी टीम को और भी लोगों के जवाब अच्छे लगे हैं, मगर समय के अभाव के कारण हम उनका नाम नहीं ले पाए। तो चलिए बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल कुछ इस प्रकार है, आपके अनुसार अभिनय की दुनिया में किस अभिनेता ने बिहार का नाम सबसे ज्यादा रोशन किया है? अपने जवाब हमें कमेंट करके जरूर बताएं। इसके साथ ही आज के लिए बस इतना ही। अगर आप ये वीडियो हमारे यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें। और अगर आप ये वीडियो हमारा फेसबुक पर देख रहे हो तो इस वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद।